दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel पर स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं RPVT 2020 की जो OFFLINE COUNSELING है जो 22, 23, 24 दिसंबर को चलने वाली है उसके रिगार्डिंग बताऊंगा। तो कुछ स्टूडेंट ये पूछ रहे हैं कि सर वो मेन डॉक्यूमेंट्स के अलावा जो तीन डॉक्यूमेंट्स हैं जिसमें हेल्थ सर्टिफिकेट है और एंटी रैगिंग के ऊपर जो फॉर्म भरवाया जाएगा, या फिर इसके अलावा जो आपका डॉक्यूमेंट्स कोई भी ख़राब निकल आता है या चार सौ बीस के केस में पकड़ा जाएंगे तो उसका जो वो आपसे शपथ पत्र लिया जाएगा वो हम कैसे डाउनलोड करें, तो मैं एक बार बता देता हूँ। उसके अलावा मैं आपको बताऊंगा किन किन बेसिक चीज़ों का ध्यान रखना है, क्या क्या चीज़ें आपको लेके जानी है। इसके रिगार्डिंग दोस्तों ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट बनने वाली है, आप लास्ट तक बने रहें। तो सबसे पहले स्टूडेंट आप राजूवास सर्च कीजिए, जो इसकी ओरिजिनल साइट है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो। आपको स्टेप बाय स्टेप सब कुछ बताता चलूँगा इस वीडियो में। इसके अलावा आप एडमिशन पे जाइए, देखो जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये इस एडमिशन पे जाके आप क्लिक करिए, जो जो चीज़ आपको देखनी है वो सब कुछ आईडी लग जाएगा। स्टूडेंट ये इसकी ओरिजिनल साइट खुल चुकी है, आप स्क्रीन पे देख लो। ये राजस्थान पशु चिकित्सा और पशु विज्ञान बीकानेर, ये पूरा इसका सिस्टम दे रखा है। इसके अलावा मैं आपको बता देता हूँ, ये जो ऊपर दे रखा है ये दो वर्षीय, जो दो वर्ष के कंपाउंडर वाला डिप्लोमा होता है, ये इसके रिगार्डिंग देना है आपको, इस पर अभी नहीं जाना है, ये आपके काम का नहीं है। इसके अलावा ये जो दे रखा है पीएचडी या फिर उनका दे रखा है, अपन को बात करनी है RPVT 2020। तो मैं आपको बता देता हूँ, जिन स्टूडेंटों को दोस्तों वो डाउनलोड करना है वो कहाँ से डाउनलोड होंगे, जो डॉक्यूमेंट्स दे रखे हैं, तो ये आप देखो यहाँ पे आओ, मैं आपको अभी स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ, आप यहाँ से निकालें। ये दे रखा है RPVT 2020 admission from first to three दे रखा है, इस पर जाके आप क्लिक करो। अगर आपको निकालना है तो यहाँ जाके क्लिक करोगे, डाउनलोडिंग का ऑप्शन आ जाएगा, जैसे आप जाके दोस्तों स्क्रीन पर देख सकते हो। अब ये आपको क्या लेके जाना है, जो स्टूडेंट बीकानेर जा रहे हैं उसको निकलवा लो। ये आपको भरना, मैं लास्ट वीडियो में बता चुका, ये सेम फोटो होना चाहिए, या आप खुद भर लोगे, candidate father mother name sex, इसके अलावा डेट ऑफ बर्थ जो भी है, आप ये पूरा भरें बारीकी से, क्योंकि इसमें कोई इंपॉर्टेंट वो चीज़ नहीं है, आप ऑटोमेटिक भर लोगे। इसके अलावा जो डॉक्यूमेंट्स चाहिए मैं एक बार और आपके लिए बता देता हूँ, आप मिला लीजिए। आपको ये भरना है, और जो ये दे रखा है ना, जब आप भर के दोगे तो इस पर टिक लगाना आपके पास है तो ऐसे, और नहीं है तो क्रॉस लगा देना, और कोशिश करना सारे डॉक्यूमेंट्स हों। तो एक बार बता देता हूँ क्या क्या लेके जाना है। आधार कार्ड आपके पास होगा, उसकी जिरोक्स होनी चाहिए, सेल्फ जो खुद के द्वारा उस पर लास्ट पेज पे सिग्नेचर होनी चाहिए। राजस्थान का डोमिसाइल आपके पास होगा ही, कास्ट सर्टिफिकेट होगा, RPVT का जो आपने स्टार्टिंग में छब्बीस सौ सत्ताईस रुपये का फॉर्म भरा वो होगा, एडमिट कार्ड होगा, मार्कशीट होगी, जो आपने बैंक में हज़ार बारह सौ रुपये का जो चालान कराया था आईसीआई बैंक में वो आपके पास होगा। इसके अलावा RPVT ऑनलाइन काउंसलिंग जो आपने अभी रजिस्ट्रेशन कराए थे ना, कुछ स्टूडेंट पूछते हैं सर ये एप्लीकेशन फॉर्म और ऑनलाइन काउंसलिंग में क्या फ़र्क है, तो एप्लीकेशन जो स्टार्टिंग में सत्ताईस रुपये लगा के आपने किया था वो था, और रजिस्ट्रेशन अभी हुए थे ना जो कुछ सितंबर के महीने में हुए थे, अठारह तारीख के समथिंग, सात आठ दिन का टाइम मिला वो है, ये उसका आपको रसीद मिली होगी जहाँ। इसके अलावा सीट अलॉटमेंट लेटर आपको मिला है तो, लेकिन अब OFFLINE COUNSELING है, इसमें सीट अलॉटमेंट लेटर नहीं है तो आप डायरेक्ट जा रहे हो। टेंथ की मार्कशीट, सर्टिफिकेट जो उसके मार्कशीट के पीछे होता है, इलेवंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की marksheet, character certificate from principal of the last, जहाँ से आप दोस्तों पास हुए वहाँ का कैरेक्टर सर्टिफिकेट चाहिए।
इसके अलावा टीसी, माइग्रेशन सर्टिफिकेट और ये जो तीन दे रखे हैं ना, इनकी स्टूडेंट बार बार पूछ रहे हैं सर कहाँ से निकालें, तो मैं आपको इसी में बता देता हूँ। ये पहला है फिजिकल फिटनेस वाला, दूसरा सेल्फ अटेस्टेड डिक्लेयर आपको एंटी रैगिंग का। तो देखो ये आप सारी इसमें इन्फॉर्मेशन भरी लोगे, टेंथ ट्वेल्थ के मार्क्स हैं, इसमें आपको दिक्कत आने वाली है नहीं, ये थ्योरी प्रैक्टिकल आप कर लेना दोस्तों। और अगर कोई समस्या है तो मैं अपना डिस्क्रिप्शन में अपना व्हाट्सएप नंबर दे रहा हूँ, आप मैसेज करके पूछ सकते हैं, आपको घबराना नहीं है, बिल्कुल एक्टिव रहना है। इसके अलावा ये फिजिकल फिटनेस का ये आपको भरवाना है, इसमें आपका दोस्तों यहाँ फोटो होना चाहिए और डेट होनी चाहिए, जिस डेट का होना चाहिए, और इसमें आप सारी बेसिक इन्फॉर्मेशन भरें। और जहाँ भरने में दिक्कत आ रही है मुझे स्क्रीनशॉट लेके भेज दें, मैं आपको बताऊंगा आपको ये कर भरना है। इसके अलावा जो दोस्तों यहाँ आपके जो मेडिकल जूरिस्ट है उसके यहाँ पे आप साइन होने चाहिए, जो आपके गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ऑन the spot posted होना चाहिए, तभी ये वैलिड माना जाएगा। इसके अलावा स्टूडेंट ये जो दूसरे नंबर का वो पहला हो गया, इसके अलावा ये दूसरे नंबर का है, इसमें आप सब कुछ भरें, आपको समझदार हो भरी लोगे। ये ये कहना चाह रहा है कि अगर किसी भी तरीके का आपके कागज़ या डॉक्यूमेंट्स में कोई गलती पाई गई तो आप खुद उसके लिए कार्रवाई होगे, तो ये उसके लिए आपका भरा जाएगा। आप एक बार खुद पढ़ें, मैं जल्दी जल्दी बता रहा हूँ दोस्तों क्योंकि वीडियो फिर ज़्यादा लंबी हो जाएगी। ये इसके अलावा दोस्तों अगर आप रैगिंग करते हो और किसी भी रैगिंग में पाए जाते हो तो ये उसके रिगार्डिंग है। यदि मैं रैगिंग की किसी भी गतिविधि में लिप्त पाया गया तो माननीय न्यायालय द्वारा दंड का भागीदार रहूँगा, तो आपसे पहले ही करवा लिया जाएगा। इसके अलावा ये आपके फादर का है, अगर मेरा बेटा यदि मेरा पुत्र पुत्री रैगिंग की किसी भी गतिविधि में पाया गया तो दंड के लिए भागीदारी है। ये तो हो गए दोस्तों डॉक्यूमेंट्स के बारे में। अब मैं आपको ले चलता हूँ कि इसके अलावा और क्या क्या करना है। आपने ये देख लिए, ये ऑफलाइन जो नोटिफिकेशन है, एक बार और इसके बारे में बता देता हूँ। अगर कोई भी कमी रह रही है तो आप थोड़ा सा वेट कीजिए, खुलने में समय लग रहा है, नेट सही तरीके से नहीं चल पा रहा है, जिससे कि काफ़ी समस्या का सामना करना पड़ रहा है दोस्तों। आप देख सकते हो दोस्तों ये खुल गया, नोटिस जारी किया। एक बार और मैं आपके सहूलियत के लिए दोबारा से बता देता हूँ। बाईस दिसंबर को मंगलवार को दोस्तों 607 से 400 नंबर वाले स्टूडेंट पहुँचे। तेईस दिसंबर को तीन सौ निन्यानवे से लेके 200 नंबर वाले स्टूडेंट्स पहुँचे। 24 दिसंबर को दोस्तों एक सौ निन्यानवे से लेके उससे कम नंबर और जो योग्य हैं वो स्टूडेंट पहुँचे। इसके अलावा स्टूडेंट सभी स्टूडेंट ये सोच रहे हैं सर हमको जाना है नहीं जाना, वही स्टूडेंट जाएंगे जिन्होंने रजिस्ट्रेशन कराया था आठ सितंबर से लेके पंद्रह सितंबर के बीच में जो रजिस्ट्रेशन काउंसलिंग हुआ था वही इसमें काउंसलिंग में भाग ले सकते हैं। जिन स्टूडेंटों ने उस टाइम रजिस्ट्रेशन नहीं कराया वो इसमें भाग नहीं लेंगे। इसके अलावा उन्होंने कुछ कंडीशन दे रखी हैं। अगर इसमें लिख रखा परंतु इसमें ऑफलाइन काउंसलिंग में प्रवेश आवंटन प्रक्रिया के क्रम में पंजीकरण अभ्यर्थी भाग नहीं ले सकते जिन्होंने सत्र पहले सात, इसमें यह ले रखा अगर आपको पहले राउंड से लेके सातवें राउंड तक अगर कोई भी सीट अलॉट हुई थी और अगर आपने वो सीट नहीं ली है और अगर आप ये सोच रहे हो कि हम ऑफलाइन में जाएंगे हमें सीट मिल जाएगी तो आपको नहीं मिलेगी। जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ, आपने आपके 500 नंबर है, आपको पेमेंट सीट अलॉट हुई थी और आपने पेमेंट नहीं ली। अगर आपको लग रहा मैं रेगुलर लूँ और पहले आप पहुँचे नहीं तो वो आप काउंसलिंग से ऑटोमेटिक बाहर कर दिए गए हैं। आप जाके अपना समय और पैसा दोनों बर्बाद ना करें।
इसके अलावा दोस्तों आपको खुद को जाना ज़रूरी है, पेरेंट्स जाएंगे तो आपका नहीं माना जाएगा। निर्धारित समय पर पहुंचें, अगर आप निर्धारित समय से एक दिन लेट हो जाते हो तो उसके लिए आप खुद रेस्पॉन्सिबल होगे। इसमें कुछ ऐसी कंडीशनें दे रखी हैं। और इसके अलावा जो आपको लेके जानी है वो डीडी लेके जानी है। फीस हेतु cheque, postal order, R T G S, N E F T ये इत्यादि स्वीकार नहीं होंगे। मैं बता देता हूँ, स्टूडेंट ये पूछ रहे हैं सर किस नाम से डीडी बनवानी है, तो दो लाख रुपए की डीडी बनवानी है जिनको पेमेंट शीट मिलेगी। ये लिख रहा है डीन सीबीएस बीकानेर नाम से डीडी बनेगी। और जो स्टूडेंट पाँच लाख वाली सीट के लिए जा रहे हैं दोस्तों तो उनको बता देता हूँ दो लाख रुपए वाली डीडी सात बनवा के ले जानी है। इसके अलावा तीन लाख रुपए आपको अगले तीन दिन में जमा कराना है, जो लिख रखा है। नाम ड्राफ्ट के रूप में आवश्यक रूप से प्रवेश तिथि के तीन दिन के भीतर वेटनरी कॉलेज में स्थिति अभ्यर्थी को जमा कराना होगा, तो आपको तीन लाख रुपए जमा कराना है। इसके अलावा ये डॉक्यूमेंट्स आपको बताई दिए, एक बार और आप देख लेना और इस ई साइट पे जाके, और इसमें स्पष्ट ये लाइन दे रखी है, इस बात पे ज़रा ध्यान दें कि अगर आप ऑफलाइन काउंसलिंग में स्टूडेंट जा रहे हो तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको सीट अलॉट होगी, नहीं मिली तो आप इसके लिए खुद जिम्मेदार होगे। देखो ये मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ। काउंसलिंग हेतु यह आमंत्रित एवं तदनुसार काउंसलिंग में अभ्यर्थी की उपस्थिति उसे प्रवेश की गारंटी प्रदान नहीं करती है। केंद्रीय प्रवेश मंडल को परिस्थिति आवश्यकता अनुसार काउंसलिंग में निर्धारित शेड्यूल में परिवर्तन का पूर्ण अधिकार होगा, वह इसकी सूचना काउंसलिंग स्तर पर दे दी जाएगी। अगर दोस्तों कोई काउंसलिंग में अगर कोई फेरबदल होगा तो उसके लिए वो कुछ भी कर सकते हैं, आप इसके लिए कुछ भी उन पर ब्लेम नहीं करेंगे। इसके अलावा अगर आपको अधिक जानकारी चाहिए तो W W W dot Rajuvas dot O R G पर भ्रमण करते रहें। और दोस्तों हमारी पूरी टीम है, एक्चुअली एस डी के कंसल्टेंसी है जिसके फाउंडर हैं डॉक्टर शिवशंकर जी, जो out of India MBBS कराते हैं, वो आपको ऑन the spot मिलेंगे। अगर जो स्टूडेंटों का सिलेक्शन नहीं हो पाता है इसमें और वो डॉक्टर बनना चाहते हैं, अभी 25 दिसंबर तक लास्ट MBBS के एडमिशन चल रहे हैं, तो वो ऑन the spot अगर आपको इंटरेस्ट है तो आप एडमिशन करा सकते हैं। वो उनकी पूरी टीम आएगी, दस लोगों की टीम है। तो आप एक बार अगर आपका माइंड है तो उनसे ज़रूर मिलें, और अगर मुझे भी टाइम मिला तो मैं भी आ सकता हूँ। अपने स्टूडेंट से अपन डायरेक्ट बात करेंगे, कुछ ऐसी बातें करेंगे। अगर किसी कारणवश आपका सिलेक्शन नहीं हो पाया तो अगली साल ट्राई करेंगे। एक मोटिवेट टाइप से एक सेमिनार का आयोजन किया जाएगा, तो अगर आप आ रहे हैं तो ज़रूर कॉन्टैक्ट करें। और दोस्तों मैं अपना अगर कोई भी समस्या आ रही है तो कॉन्टैक्ट नंबर दे देता हूँ, seven three five seven two two one two two four, ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है। आप इस पर कोई भी समस्या हो तो मैसेज कर दीजिएगा। और आप घबराएं नहीं, आप सभी जाएँ, आपका बीकानेर में बहुत बहुत स्वागत है। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जो ही कोई नई अपडेट आएगी तो अपनी नई अपडेट के साथ। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।